हापुड़ में पुलिस और वकीलों के बीच कुछ दिन पूर्व हुई झड़प के बाद उत्तर प्रदेश के अधिवक्ता संघ लगातार विरोध प्रदर्शन कर पुलिसकर्मियों के विरुद्ध कार्रवाई की मांग और वकीलों के विरुद्ध दर्ज मुकदमों को वापस लिए जाने के लिए प्रदर्शन कर रहा है। हालांकि इस मामले में उत्तर प्रदेश सरकार ने पहले ही एस I T गठित कर दी है, जो जांच कर रही है। वहीं आज उत्तर प्रदेश के कई जिलों समेत लखनऊ में भी बड़ा विरोध प्रदर्शन किया गया। अधिवक्ता मुख्यमंत्री से मिलकर अपनी मांग रखना चाहते थे, लेकिन विरोध को देखते हुए पुलिस ने उन्हें कोर्ट के पास ही रोक दिया और उनकी मांगों पर कार्रवाई का आश्वासन देकर प्रदर्शन समाप्त करा दिया गया। लखनऊ बार एसोसिएशन के सदस्य मोहित आजाद ने कहा कि सरकार को जल्द ही इस मामले पर कार्रवाई करना चाहिए ताकि अधिवक्ताओं में रोष कम हो। वहीं डी सी पी राहुल राज ने कहा कि अधिवक्ताओं की मांग को गंभीरता से सुना गया है और इसके समाधान के लिए जल्द कार्रवाई की जाएगी।
अधिवक्ता साथी के जहन में सिर्फ इतनी बात है कि हमको न्याय मिले और किसी भी रूप से अधिवक्ताओं को या हमारे समाज को कमजोर ना समझा जाए। और बार काउंसिल ऑफ उत्तर प्रदेश ने इसका स्ट्रेट फॉरवर्ड मैसेज दे दिया है कि प्रदेश व्यापी तीन दिन का जो ये पूरा न्यायिक कार्यों से विरत रहने का जो निर्णय है उसका हम पूर्ण रूप से स्वागत करते हैं और सभी अधिवक्ताओं साथियों से आग्रह करते हैं कि पूर्ण रूप से शांति व्यवस्था को भी बनाए रखें और ये आंदोलन जब तक न्याय नहीं मिल जाएगा तब तक पूर्ण रूप से जारी रहेगा।
देखिए, मैंने इन लोगों से बात किया और इनको समझाया कि आप लोग जो है अपने जो भी आपका यूपी बार काउंसिल का जो भी निर्णय था उस निर्णय के तहत आप लोग अपना जो है मांग रखें, अपनी कार्रवाई करिए। तो इन लोगों ने कुछ अपने मुद्दे उठाए जिसमें कि वजीरगंज में के में दर्ज एफ I R के बारे में इन्होंने बात किया। इनको आश्वासन दिया गया कि उसका चूंकि एक विधिक प्रक्रिया है एफ I R की और विधिक प्रक्रिया के तहत उसको विधिपूर्ण तरीके से निस्तारित किया जाएगा। तो मैंने इनको यही आश्वस्त किया है कि हम इसकी विवेचना करा के विधिपूर्ण तरीके से इसको निस्तारित कराएंगे।